क्या आपको भी अपनी मोबाइल एप्लीकेशंस डिजाइन्स के बॉटम navigation बार को स्मूथली एनिमेट करवाना सीखना है? So hello guys, welcome back to theuichamp. आज हम कुछ figma में ऐसा ही सीखने वाले हैं कि हम स्मूथ animation बॉटम navigation में कैसे करवा सकते हैं। So let's check it out. So मैंने यहाँ पे बॉटम navigation करके एक ऑलरेडी फाइल लेके रखा हुआ है। तो अभी हमें क्या करना है, उसमें मैंने एक चार आइकन्स भी लेके रखे हैं जो कि मुझे बॉटम navigation में सेट करवाना है और उसका एनिमेशन करवाना है। तो पहले तो हम ये करेंगे कि एक फ्रेम ले लेंगे कोई भी, लेट्स से मैं 375 जो हमारा विड्थ होता है आईफोन का और 88 पिक्सल की हाइट ले लेता हूँ और इसका जो बैकग्राउंड कलर है उसका हल्का सा डार्क कर देता हूँ ताकि वो हमें क्लियरली दिखे। हाँ, सो ये हमारा पहला तो फ्रेम हो गया। बॉटम navigation करके मैं इसको सेव कर देता हूँ, मतलब रीनेम कर देता हूँ। अभी इन चारों आइकन को मैं पहले तो इसमें डिस्ट्रीब्यूट करवा दूंगा, मतलब कि हमें अपने हिसाब से इसको सेट करना है जो जैसा भी हमें चाहिए। लेट से मैंने यहाँ से 40 पिक्सल साइड में से रखा, यहाँ से भी 40 और इसको अलाइन कर देंगे सारे को, राइट। तो ये हमारे हो गए आइकन्स के अलाइनमेंट जो कि हमें अभी एनिमेट करवाना है। वो हम कैसे करवाएंगे, तो मुझे ऐसा एनिमेशन करवाना है कि मैं कोई टेक्स्ट लिखूंगा। लेट से मैं यदि यहाँ पे सर्च पे क्लिक करूंगा तो उसके ऊपर टेक्स्ट आ जाएगा इंस्टेड ऑफ आइकन, कि हमें आइकन ऊपर चले जाना है और टेक्स्ट नीचे से आते हुए, या तो लेफ्ट साइड से आते हुए या तो राइट साइड से आते हुए। जैसे आप, जैसे भी आपको एनिमेशन करवाना है वो सिंपली आप करवा सकते हैं। सो, पहला तो ये हमारा वर्जन हो गया कि हम एक जो बेसिक वर्जन है जो हम हमारा जो कि हम आइकन्स को दिखा रहे हैं, और अभी इसको डुप्लीकेट करेंगे कि कमांड डी जैसे ही प्रेस करूंगा मैं वो अपनी फ्रेम डुप्लीकेट कर देगा। अभी, अभी मुझ-, मुझे ऐसा करवाना है कि लाइट से होम, सॉरी होम, सो मुझे ये करवाना है कि होम जो है वो लेफ्ट साइड से आएगा और जो हमारा आइकन है वो ऊपर चला जाएगा और हाइड हो जाएगा सिंपली। सो इसको हम पहले तो मैं इसको थोड़ा सा हल्का सा ज़्यादा एनिमेट करवाने की ट्राई करूँगा ताकि वो जो हमारा डिज़ाइन है वो अच्छा लगे, राइट। सो ये हमारा होम का जो मैंने एक डॉट के साथ टेक्स्ट बनाया हुआ है उसको हम सेंटर लाइन कर देंगे, फिर इसको अनग्रुप कर देंगे। मेन थिंग अनग्रुप करने का याद रखिएगा, क्योंकि अनग्रुपिंग ही आपका, क्योंकि यदि आप ग्रुप में रखेंगे तो वो जो आपको एनिमेशन करवाना है वो नहीं हो पाएगा जो जैसा आपको चाहिए, राइट। अभी मैं इसको कलर कर देता हूँ जैसा भी मेरे को चाहिए। लेट्स से मैं इसके अकॉर्डिंग ब्लू कलर कर देता हूँ, ठीक है जी। और ये जो मेरा आइकन है उसको मैं अभी इसको मैं सेंटर इसके साथ कर दूंगा जो भी हमारा आइकन है, ताकि जो हमारा डिज़ाइन है जो कि हमारा आइकन है वो ऊपर चले जाते हुए फेड होता हुआ आएगा और लेफ्ट साइड से ये टेक्स्ट आएंगे, राइट। तो इसको मैंने यहाँ पे डाल दिया, let's say centre with home, then ungroup. अभी, अभी जो हमारा होम है उसको मैं ऊपर ऊपर की तरफ टॉप लेफ्ट ज़ीरो ओपेसिटी के साथ गायब कर दूंगा, मतलब हाइड कर दूंगा सिंपली। यहाँ से एक बात का ध्यान रखना है कि लेयर को हाइड नहीं करना है। यदि लेयर हाइड करेंगे तो वो फेड इफेक्ट आपको नहीं दिखेगा। सिंपली आपको ये यही चीज़ करनी है कि उसकी ओपेसिटी ज़ीरो कर देनी है। और अभी इसको कॉपी करके जैसे मैं कमांड सी प्रेस करूँगा यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और सिंपली यहाँ पे आके वही प्रोसेस दो बार आप यदि ज़ीरो प्रेस करेंगे तो वो ओपेसिटी ज़ीरो हो जाएगी, सिंपल। सो ये हमारा पहला वर्जन हो गया कि जैसे ही मैं होम पे क्लिक करूंगा ये टेक्स्ट यहाँ पे आ जाएंगे और आइकन हमारा फेड होता हुआ गायब हो जाएगा। अभी दूसरा वर्जन मेरे को चाहिए जो कि है सेम विथ सर्च, कि हमें ये जो होम है वो सर्च यहाँ पे दिखाना है और इसको मैं अभी रीनेम कर देता हूँ, let's say search, and then ये सर्च को मैं ऊपर लेके जाता हूँ सिंपली और zero, double time zero. So इसको मैं फिर से वापस होम को अनेबल कर देता हूँ, ज़ीरो प्रेस करके जैसे ही प्रेस करूँगा वो अपने आप ही आ जाएगा यहाँ पे और इसको मैं सेंटर अलाइन कर दूंगा सिंपली। ठीक है जी, तो ये हमारा दूसरा वर्जन भी हो गया। अभी तीसरा वर्जन जो कि सेम प्रोसेस है विद चैट, कि हमें ये चैट का भी दिखाना है ऐसे, let's say chat, oh sorry chat, और ये जो चैट का आइकन है वो मैं टॉप टॉप पे अलाइन कर देता हूँ और डबल टाइम ज़ीरो प्रेस कर देता हूँ, और ये जो सर्च का आइकन है वो single time zero and then centre line, simple. फिर ये फोर्थ वन लाइक सेटिंग, कि हमें सेटिंग का भी सेम करवाना है। सो या ये हो गया सेटिंग्स। फिर इसको फिर से टॉप अप टॉप पे अलाइन कर देंगे हम, डबल टाइम ज़ीरो प्रेस करेंगे, इसको single time and centre align. तो ये हमारे पांच वर्जन जो कि हम एक बेसिक और चारों के अलग अलग टेक्स्ट के साथ सिंप्लीफाई डिफाइन हो गए। तो अभी हमें क्या करना है कि सिंपली प्रोटोटाइप में जाना है जो कि हमारा मेन पॉइंट है। अभी होम पे क्लिक करके जो भी हमें होम का है वो दिखाना है। उसमें क्या करेंगे, on click, navigate to and instant की जगह स्मार्ट एनिमेट करवाना है और ईज आउट की जगह ईज आउट बैक करना है, क्योंकि ईज आउट बैक में कैसा एनिमेशन होगा कि थोड़ा सा हल, हल्का सा वो थोड़ा मूव होके वापस आएगा। सो वो एनिमेशन मुझे मुझे इसमें ज़्यादा बेटर फिट लग रहा है, सो वो मैं रख रहा हूँ। और इसकी माइक्रो सेकेंड लाइट से 500 अभी के लिए रख देते हैं, फिर देखेंगे कि कैसा अच्छा लगता है और कैसा नहीं, राइट। फिर यहाँ से यदि हमें बैक भी जाना है तो यहाँ पे हम ये भी कर लेंगे, ease out same ease out back. फिर होम पे जाएंगे और सर्च पे जाएंगे तो सेम ईज आउट, वो अपने आप ही अपने आप ही डिफाइन कर लेगा कि हमने क्या पहले पहले वाले में रखा हुआ है, राइट। सो ये सारा कुछ हो गया सिंपल। अभी इसको हमें बैक भी करना है, लेट से मैं यहाँ से यही पे बैक करता हूँ क्योंकि मुझे मेन होम पेज पे वापस नहीं जाना है, सिंपल। सो ये सेटिंग्स ओके।
सो, अभी हमारा prototyping तो डन हो गया। अभी हमें क्या करवाना है कि सिंपल प्ले करना है उसको। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक लाऊंगा और इसको प्ले करवाना है तो वो अपना प्रोटोटाइप फाइल लोड करेगा और ये हमारा लोड भी हो गया। और इसको मैं फिल स्क्रीन कर दूंगा ताकि आपको दिखे। अभी जो मैं करने जा रहा हूँ, लेट से मैंने होम पे क्लिक किया, सो ये आपने देखा होगा। लेट से मैं फिर से करता हूँ कि होम पे जैसे ही क्लिक करूँगा वो आइकन फेड होता हुआ ऊपर चला जाएगा और जो ये होम का है वो थोड़ा सा हल्का सा इजी ईज आउट बैक होता हुआ यहाँ पे आएगा। सेम विथ सर्च, ये देखिए चैट सेटिंग्स, यदि मैं यहाँ पे सेटिंग्स पे वापस क्लिक करूँगा ये वापस यहाँ पे आ जाएगा, सिंपल। सो आप ये यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना क्लीन और कूल लग रहा है आपका एनिमेशन। सो ये था आज का हमारा कि हम बॉटम navigation मोबाइल एप्लीकेशंस में कैसे कूल और अच्छा दिखा सकते हैं। So if you really like this content then please subscribe to my channel. Thank you very much.